जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारी चैनल एग्रीकल्चर पॉइंट में। और दोस्तों आज वीडियो है, सेकंड पार्ट ये है बीएससी एग्रीकल्चर फोर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए प्रीवियस ईयर का पेपर है, बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी का पेपर है। और इसका सब्जेक्ट है production technology, ornamental crops, maps and landscaping. क्योंकि इसका कल पेपर है तो इसमें इस पेपर से काफ़ी क्वेश्चन आएंगे। और फर्स्ट पार्ट यदि नहीं देखा है, 50 क्वेश्चन का 2022 का पेपर था वो, और ये 2023 का पेपर है, तो उसको भी देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर एक है कि हल्दी का वैज्ञानिक नाम। तो आंसर बताने से पहले आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके आगे बढ़िए। तो चलता हूँ, क्वेश्चन नंबर एक है हल्दी का वैज्ञानिक नाम। तो हल्दी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो ऑप्शन ए इसका राइट रहेगा, कुरकुमा लौंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सा राज्य उच्चतम ढीले फूलों का उत्पादन करता है? तो इसमें कौन सा राज्य करता है? तो दोस्तों तमिलनाडु करता है, राइट आंसर तमिलनाडु रहेगा, ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है, कई छाया प्यार पौधे सजावट के लिए, सजावट के किस प्रकार के लिए उगाया जाता है? तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? तो डी वाला राइट रहेगा, दोनों बी और सी। तो इसमें राइट बी और सी रहेंगे, आउटडोर और वुडी प्लांट। नेक्स्ट आता है, नीचे दिए गए फूलों के बीच वार्षिक फूल। तो वार्षिक फूल कौन सा है? तो गेंदा जो है वार्षिक फूल है। तो राइट आंसर दोस्तों गेंदा भी हो सकता है, इसमें दो ऑप्शन बनते हैं, तो राइट आंसर इसमें डी वाला रहेगा, उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट आता है, नीचे दिए गए के बीच पेरिनियल प्लांट है। पेरिनियल मतलब बारहमासी प्लांट, तो ये गुलाब हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट रहेगा। और दोस्तों आप लोग ध्यान से पेपर को देखिएगा, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन के आंसर इसमें चेंज हैं, जो इस पर टिक लगा है ये आंसर सही नहीं है, कुछ इसमें चेंज है तो उनको मैं बताऊंगा। तो चलता हूँ, अगला क्वेश्चन है कि गेंदा के प्रसार की विधि। तो गेंदा का प्रसार किस विधि से होता है? तो गेंदा का प्रसार जो होता है सीड द्वारा, मतलब बीज के द्वारा होता है, ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है, गुलाब के जीवन चक्र में फूलों का उत्पादन तो कितना होता है? तो ऑप्शन ए इसका कहता है दो से तीन वर्ष, ऑप्शन बी कहता है आठ से दस वर्ष, ऑप्शन सी कहता है पंद्रह से बीस वर्ष, और ऑप्शन डी कहता है बीस के ऊपर। तो राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा? तो आठ से जो दस वर्ष है यही इसका राइट आंसर रहेगा, तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट आता है, फूलों की खेती एक शाखा है। तो फूलों की खेती एक शाखा है, तो किसकी शाखा है? कीट विज्ञान की, या पादप विकृत विज्ञान की, या मृदा विज्ञान की, या बागवानी की। तो राइट आंसर इसमें बागवानी हॉर्टिकल्चर रहेगा, ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है, कैसिका फिस्टुला कौन से रंग के फूल उत्पादित करता है? तो इसमें जो राइट आंसर आपका रहेगा तो इसमें पीले रंग का जो फूल होता है वो कैसिका फिस्टुला जो है उत्पादित करता है फूल। नेक्स्ट आता है गुलाब किस प्रकार का फूल है? तो गुलाब जो है ऑप्शन इसमें है जड़ी बूटी, झाड़ी, पेड़, वार्षिक। तो आ, गुलाब जो है वो झाड़ी है, सर्ब जिसे कहते हैं, तो राइट आंसर बी रहेगा झाड़ी। नेक्स्ट आता है किस शहर को गार्डन सिटी के नाम से के रूप से रूप में जाना जाता है? तो गार्डन सिटी के रूप में किसे जाना जाता है? तो ऑप्शन इसमें है बंगलौर, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। तो राइट आंसर इसमें बंगलौर रहेगा, ऑप्शन ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है कौन सा पेड़ वंडर ट्री के रूप में जाना जाता है? तो वंडर ट्री के रूप में कौन सा पेड़ जाना जाता है? तो ऑप्शन ए आता है बबूल, ऑप्शन बी आता है बांस, ऑप्शन सी आता है गुलमोहर और ऑप्शन डी आता है नीम। तो राइट आंसर इसमें नीम रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नीचे दिए गए पौधों में औषधीय पौधों की पहचान कीजिए। तो ऑप्शन ए आता है एलोवेरा, ऑप्शन बी आता है तो तुलसी, ऑप्शन सी आता है नीम, ऑप्शन डी आता है ये सभी। तो दोस्तों औषधीय पौधे पूछ रहा है तो सभी जो ये पौधे हैं एलोवेरा, तुलसी, नीम, सभी में औषधीय गुण पाए जाते हैं, तो सभी हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है नीम का वैज्ञानिक नाम। तो नीम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो राइट आंसर इसका ए वाला हो जाएगा, आज़ादी राज राजटा इंडिका होता है, तो ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है जो भूनिर्माण का एक महत्वपूर्ण तत्व नहीं है, तो भूनिर्माण का एक महत्वपूर्ण तत्व कौन सा नहीं है? तो इसमें ऑप्शन ए है रंग, ऑप्शन बी आता है शैली, ऑप्शन सी आता है रेखा और ऑप्शन डी आता है स्केल। तो राइट आंसर इसमें रंग हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है, उससे पहले आप दोस्तों चैनल पर नए हैं, जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो और यदि वीडियो का पार्ट वन आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है और तो उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो चलता हूँ, अगला क्वेश्चन है लंबे सुरक्षात्मक हेजेज की सामान्य ऊंचाई क्या है? तो सामान्य ऊंचाई जो लंबे हेजेज की होती है तो वो एक से तीन मीटर होती है। तो राइट आंसर इसका बी वाला रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि उत्तर भारत में गुलाब लगाने के लिए सबसे अच्छा समय कौन सा है? तो गुलाब लगाना है उत्तर भारत में तो सबसे अच्छा समय इसमें जो है वो सितंबर रहेगा दोस्तों। कौन सा रहेगा? सितंबर टू अक्टूबर। तो राइट आंसर ए वाला रहेगा। और दोस्तों सोलह क्वेश्चन में सोलहवां क्वेश्चन फिर से रिपीट करता हूँ कि लंबे सुरक्षात्मक हेजेज की सामान्य ऊंचाई क्या है? तो इसका दो दोस्तों राइट आंसर वो रहेगा सी वाला राइट रहेगा, चार से छः मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है किस दूरी पर मानक गुलाब जगाए जाने चाहिए, उगाए जाने चाहिए? इसमें मिस प्रिंटिंग दोस्तों हुई है। तो राइट आंसर इसमें दोस्तों जो रहने वाला है वो दो से तीन मीटर रहेगा, ऑप्शन ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है गुलाब का वानस्पतिक नाम है। तो गुलाब का वानस्पतिक नाम कौन सा है? तो रोजा चाइनेंसिस या रोजा सेपा, रोजा साइनोसिस और रोजा सनुटिस। तो राइट आंसर इसमें जो है वो ए वाला हो जाएगा, रोजा चाइनेंसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गुलाब में गुणसूत्र संख्या पाई जाती है। तो गुलाब में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? अट्ठारह गुणसूत्र या फिर सत्रह या चौदह या बीस। तो गुलाब में जो होता है सत्रह गुणसूत्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गुलाब का परिवार है। तो गुलाब की फैमिली कौन सी है? तो फैमिली ऑफ रोज़। तो ये फैमिली जो है रोजेसी से बिलोंग करता है गुलाब। तो ऑप्शन बी इसका जो है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है गुलाब का उत्पत्ति स्थान है। तो उत्पत्ति स्थान कौन सा है गुलाब का? तो इसमें ऑप्शन आपका दिया हुआ है श्रीलंका, भारत वर्मा, अफगानिस्तान और भारत। तो राइट आंसर इसमें जो दोस्तों हो जाएगा वो ऑप्शन डी भारत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गुलाब के लिए उपयुक्त पीएच है। तो कौन सा पीएच गुलाब के लिए उपयुक्त रहता है? तो ऑप्शन इसमें दिया है तीन से साढ़े पाँच और सेकंड ऑप्शन छः से साढ़े सात, थर्ड ऑप्शन आता है पाँच से छः और फोर्थ ऑप्शन चार से पाँच आता है। तो राइट आंसर इसमें दोस्तों कौन सा हो जाएगा? तो वो राइट आंसर आपका बी वाला रहेगा, छः से साढ़े सात। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है गुलाब के फल प्रकार। तो गुलाब का कौन सा फल प्रकार है? तो ऑप्शन ए कहता है पैनिकल, ऑप्शन बी कहता है हिप्स, ऑप्शन सी कहता है बेरी और ऑप्शन डी कहता है पोम। तो राइट आंसर हिप्स हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट आता है गुलाब के लिए सबसे अच्छा रूटिंग मीडिया। तो रूटिंग मीडिया गुलाब के लिए सबसे अच्छा कौन सा है? तो ऑप्शन इसमें ए आता है जलोढ़, ऑप्शन बी आता है दोमट, ऑप्शन सी आता है सैंडी और ऑप्शन डी आता है लाल मिट्टी। तो राइट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? वो दोमट हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छब्बीस नंबर क्वेश्चन, अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम है। तो अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम दोस्तों पूछता है, तो इसमें राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम? तो राइट आंसर आपका बी वाला हो जाएगा, Withania somnifera, option B right. Next question आता है निम्नलिखित में से कौन सा पौधे का भाग अश्वगंधा का उपयोग है? तो जो अश्वगंधा का पौधा होता है कौन सा भाग उसका उपयोग किया जाता है? तो ये क्वेश्चन में पूछ रहा है, तो रूट जो होता है उसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है अश्वगंधा में मेजर एल्कलाइड क्या है? तो अश्वगंधा में जो मेजर एल्कलाइड मतलब होता है वो कौन सा होता है? तो ये विथेनिन जो होता है ये मेजर एल्कलाइड अश्वगंधा में पाया जाता है। तो राइट आंसर ही यही हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट आता है गुलाब में प्रवर्धन की वाणिज्यिक विधि क्या है? तो commercial method of propagation in rose, तो ये जो दोस्तों होता है टी बडिंग होता है। तो राइट आंसर आपका सी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ऊतक संवर्धन के लिए उपयोग किया जाने वाला पौधे का हिस्सा क्या है? तो जो एक्स प्लांट्स होता है वही होता है। तो राइट आंसर आपका कौन सा डी वाला हो जाएगा। ऊतक संवर्धन के लिए एक्स प्लांट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है ऊतक संवर्धन के सिद्धांत पर आधारित है। तो कौन सी, कौन सिद्धांत पर आधारित है? तो ये टोटीपोटेंसी जो होती है ऊतक संवर्धन के सिद्धांत पर आधारित है। तो ऑप्शन इसका कौन सा राइट रहेगा? डी वाला राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है इनमें से कौन से एक पौधे की वृद्धि मंदक हैं? तो कौन सा है जो वृद्धि को रोकता है? तो ऑप्शन इसमें आता है ऑक्सिन, ऑप्शन बी आता है जिब्रेलिन, ऑप्शन सी आता है एब्सिसिक एसिड और ऑप्शन डी आता है साइटोकाइनिन। तो राइट आंसर इसमें जिब्रेलिन जो होता है वो ग्रोथ रिटार्डेंट होता है। नेक्स्ट आता है अग्रणी फूल उत्पादक राज्य। तो अग्रणी फूल उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये दोस्तों जो है वो कर्नाटक है। तो राइट आंसर आपका कर्नाटक हो जाएगा, केरल नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट आता है जब बाड़ लगाने के लिए झाड़ी को सीमा पर लगाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो बाण लगाने के लिए जब झाड़ी को आपको खेत की सीमा मतलब चारों ओर लगाया जाता है तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे हेज कहते हैं। ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है हेज रोपण का सबसे उपयुक्त समय। तो हेज रोपण का सबसे उपयुक्त समय जो होता है वो बरसात का समय होता है, जो बारिश स्टार्ट होती है तब हेज को लगाया जाता है। नेक्स्ट आता है फूलों की रानी कौन सी होती है? तो फूलों की रानी जो होती है वो उसको गुलाब को कहते हैं फूलों की रानी और किंग भी बोलते हैं। नेक्स्ट को आता है गेंदे गेंदे का वानस्पतिक नाम है। तो दोस्तों गेंदे का जो बॉटेनिकल नेम होता है उसे टैगेट इरेक्टा कहते हैं। तो राइट आंसर टेगेट इरेक्टा होगा, option B is right answer. Next आता है मैरीगोल्ड का परिवार है। तो मतलब फैमिली ऑफ मैरीगोल्ड, तो फैमिली ऑफ मैरीगोल्ड जो है मैरीगोल्ड एस्टेरेसी फैमिली से बिलोंग करता है। नेक्स्ट आता है प्यार का फूल है, फ्लावर ऑफ लव। तो फ्लावर ऑफ लव इसे गुलाब को बोलते हैं, किसको? रोज़ को। तो ऑप्शन सी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है मुगल गार्डन किस शैली के तहत आता है? तो मुगल गार्डन जो होता है दोस्तों वो किस शैली के अंतर्गत आता है? तो ये औपचारिक मतलब फॉर्मल शैली के अंतर्गत आता है। ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है बहता हुआ पानी किस बगीचे का जीवन है? तो जो बहता हुआ पानी होता है वो मुगल गार्डन का जीवन होता है तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। नेक्स्ट आता है विथानिया सोमनीफेरा का परिवार है, फैमिली ऑफ विथानिया सोमनीफेरा। तो राइट आंसर इसमें सोलेनेशी हो जाएगा, option A is the right answer. और दोस्तों बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। तो चलता हूं, अगला क्वेश्चन है, औषधि और सुगंधित पौधों का केंद्रीय स्थान संस्थान स्थित है, तो कहाँ? लखनऊ में स्थित है, तो ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है वैज्ञानिक नाम ग्लेडियोलस प्लूस्टिरस, तो ये ग्लेडियोलस का है, तो राइट आंसर आपका सी वाला हो जाएगा। और दोस्तों बता दूं कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आप व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो नंबर स्क्रीन पर लिख रहा हूं, वहां से आप व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड हो सकते हैं। तो नंबर है चौरानबे अट्ठावन सत्तर चौंतीस छिहत्तर। तो इस नंबर पर आप अपना नाम लिखकर मुझे व्हाट्सएप करेंगे और जब आप अपना नाम लिखकर मुझे व्हाट्सएप कर देंगे तो आप ग्रुप को, ग्रुप का आपको लिंक प्राप्त हो जाएगा, उससे आप लिंक पर क्लिक करके ऐड हो सकते हैं। तो चलता हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ। अगला पेपर जो आपका है उसका पेपर यदि प्रीवियस ईयर का किसी के पास है तो मेरे व्हाट्सएप पर मुझे शेयर कर दीजिए, जिससे जल्दी से जल्दी वीडियो मैं बना के डाल सकूं। तो अगला क्वेश्चन 45 नंबर है, ग्लेडियोलस का परिवार है, तो कौन से परिवार से बिलोंग बिलोंग करता है ग्लेडियोलस फैमिली? तो इसकी इरेक् इरिडेसी फैमिली है ग्लेडियोलस की। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन छियालीस नंबर, यह फूल ज़्यादातर कट फूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो कट फूल के लिए कौन सा फूल ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है? तो गेंदा तो नहीं किया जाता है, डबल अफीम भी नहीं किया जाता है, तो ये गुलाब ही कट फूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन बी राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है एलोवेरा का वानस्पतिक नाम। तो दोस्तों एलोवेरा का वानस्पतिक नाम जो है दोनों पेपर्स में पूछा गया है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आने की पूरी संभावना रहेगी। तो एलोवेरा का वानस्पतिक नाम जो है एलो बाबेंडिस होता है, तो ऑप्शन ए राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है पौधा जो 24 घंटे ऑक्सीजन प्रदान करता है, तो ऑक्सीजन जो 24 घंटे प्रदान करता है तुलसी प्रदान करता है। दोस्तों इस बार ऑप्शन बदल सकता है, इसमें 24 घंटे जो है एलोवेरा भी ऑक्सीजन प्राप्त प्रदान करता है, तुलसी करता है और पीपल भी करता है, तो इसमें ऑप्शन मिल सकते हैं आल ऑफ अबो वाला इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भारत का राष्ट्रीय फूल है, तो भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो ये कमल है, तो ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट आता है एलोवेरा के पत्ते हैं, तो एलोवेरा के पत्ते कैसे हैं? तो ऑप्शन इसमें ए है रोसेट आकार के, ऑप्शन बी आता है मोटे, ऑप्शन सी आता है मांसल और ऑप्शन डी आता है उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? उपयुक्त सभी होगा, option D is the right answer. और दोस्तों मिलता हूँ अगले पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।